विभिन है कि गुरुवद्वारा आश्वस बैटरी के जीवन को कैसे बढ़ाया जाए और स्मार्टफोन स्क्रीन को सबसे अच्छी तरह से कैसे सुरक्षित रखा जाए इस पर मैंने इसे अवशेश के रूप में मानना कर दिया। येशू की पवित्र चमणी की उस पर हर क्रिया को लोहे की चाल के अनुसार चिनित करते हुए और बैटरी और डिस्प्ले के वाल्चित शाष्वत धीमन को प्राप्ट करने के उदेश्य से सला। लेकिन ठीक पाथ सौवे पुनर भरन चक्रमें और सौवे पतन में मैंने खु केवल समय की एक बड़ी बरबादी थी। विशेश रूप से बैटरी के लिए मैंने एक संगत चीनी का विकल्प चुना। जो मुझे अच्छी गुनवत्ता और हाल के सभी उठपादनों से उपर एक एक एक्स एक्सल लहें की लग रही थी। लिखो प्रकार हुआवे ओन संकत हुआवे आई और सामाणी के law अशरी एक एक्सी डबीव वाली बैटरी के लिए वर्तवान स्मार्पोन में अधिकांच भटक चिपके हुए हैं फिर उन्हें अलग करने के लिए आपको गोल्ड की पकड़ धीली करनी होगी गर्मी सोथ का उप्योद करने का एक अच्छा तरीका है जैसे हेर ट्रायर लेकिन सावधान रहना की गर्मी ज्यादा नहों प्लास्टिक के हिस्सों को पिखलने से बचाने के लिए किप में मौजूल प्लास्टिक फिक के साथ कवर के किनारों के साथ काम करते हुए बैटरी के साथ आपूर्ती किये गए उपकरनों की लेकिन दबाव को बड़ा चणा कर पेश किये बिना, मैं पीछे के कवर को शरीर से अलग कर देता हूँ तूल कित के साथ दिये गए फिलिप्स फू ड्राइवर के साथ, मैंने दो छोटी स्टू को हटा दिया बैटरी कनेक्टर के सुरक शात्मक आवरन को हटाने के लिए मैं बैटरी कनेक्टर को अंकलर करता हूँ बैटरी दो तरफा चिपतने के साथ शरीर से जुड़ी होती है, खिद बहुत सावधानी बरते हूँ मैं छोटे लीव का उप्योग करके इसे अलग करता हूँ प्लास्टिक और पिक दोनों में हमेशा टूल किट की आपूर्ती की जाती है टैंपर ब्लास और बैटरी को बदलना काफी सरल ओक्रेशन है जो बूल मूट से पुराने टुकणों को हटाने और उन्हें नए के साथ बदलने में शामिल है स्मार्टपोन मॉडल के लिए बैटरी और टैंपर ब्लास दोनों और नाइन लाइब कुछ साल पहले मैंने उन्हें अमेजोन कडाही में पाया था पुरानी बैटरी की उत्पादन तिती जुलाई 2018 है जबकि नई बैटरी हालगी में उत्पादन की है मार्ट 2020 जैसा की लेबल पर दर्शाया गया है चिपकने वाले में अभी भी अच्छी चिपकने वाली शक्ती है इसलिए मैं नई बैटरी सीधे हम पर लागू करता हूँ मैं कनेक्टर को कनेक्ट करता हूँ और सुरक्षा प्लेट को वापस प्लू करता हूँ पुना सयोजन को पूरा करने से पहले मैं जाचता हूँ कि स्मार्ट पोन चालू है और बैटरी ठीक से काम कर रही है दरसल सब कुछ सुचारू रूट से काम करता है और बैटरी पहले से ही लगभग 50% चार्ज है चटा और पुराने तूठ प्रश से सावधानी से काम करते हूए मैं हटाता और साफ करता हूँ धटकों के बीट सबसे अच्छा आसंजन सुनिश्चित करने के लिए पुराने गोल के अफशेशों का जितना संभव हो सके स्मार्ट फोन को ग्यू करने के लिए विशेश ग्यू बेचे जाते हैं जो व्यवहार में विशिष्ट होते हैं सतीक कार्य करने के लिए बस उप्योग ताकार कर टोन्टी इसलिए इस प्रकार की सामग्रियों के लिए बोसिक सुपर्यारों मेस्टिक प्रकार गोल की अच्छा है जानना मैंने कुछ सिरिंग में डाल दिया जिससे मैंने स्टीन सुई भाग को हटा दिया इस तरह से दोनों हिस्सों के किनारों के साथ गोल्ट को पूरी तरह से चिपकाने में सक्षम होने के लिए ब्रिफ बढ़ाने के लिए मैं कित के साथ दिये गए दुब दो तरफा चेप भी लगाता हूँ हाला कि आवेदक ठीक से काम नहीं कर रहा है लगभग 15 मिनट प्रतीक्षा करने के बाद जैसा कि गोल्ट निर्देशों बरसन के प्या गया है मैं दो भागों को एक छोटे प्रारम वीच दबाव से चिपकाने के लिए जोडता हूँ लेकिन तीव मैं स्मार्टफोन को कपड़े से लगेटता हूँ और इसे लगभग 24 थंटे तक दबाव में रखता हूँ लगड़ी के दो टुकड़ों के बीच में दो अकड़न मैं सही सील की जाच करता हूँ और सुखे गोंड के अफशेशों को हटा देता हूँ मूल याकन के लिए उपलब्ध विभिन एक्स में से एक के साथ बैटरी चार्ज की स्थिति मैं जाचता हूँ कि वर्तमान अनुमानिक बैटरी प्षमता यह लगवग 2900 mAh है इसलिए पूरी तरह से निर्माता द्वारा घोशित देता के अनुरूप है और मूल के बराबर साथ ही साथ अच्छी सामान्यकारी गरी बैटरी बदलने के बाद से सफर रहा मैं नया टैमपर्ड ग्लास लगाने के लिए आगे बढ़ा बेशक करने के लिए पहली बाद पुराने ग्लास को हटाना है मैं शुरू में इसे पिक का उप्योग करके हटाने की कोशिश करता हूँ लेकिन काल शूप जाता है इसलिए मैं उप्योग करने का निर्णय लेता हूँ tempered glass के नीचे slide करने के लिए dental floss जो धीरे-धीरे उपर उठेगा और यह बिना किसी नुकसान के सुरक्षित रूप से उतर जाएगा यदि चिपकने वाला विशेश रूप से cut in है आप इसे hair dryya से गर्म हवा के jet से धीला करने का प्रयास कर सकते है मैं एक vacuum cleaner के साथ kit के साथ आपूर्टी किये गए नम कपड़े से डिस्प्ले को साफ करता हूँ और चिपकने वाले के साथ lint और जूल के अफशेशों को भी हटा दे कांच को यथा संभव सठीक रूट से लागू करने के लिए चिपकने वाले का उप्योग करने की सलाह दी जाती है इस तरह से आपूर्टी की जाती है कि स्थिती को लंबे समय तक ठीक किया जा सके और कांच पर पकड़ो विप्री इस दिशा में चिपकने और स्थान बदलने की सुरक्षात्मक फिल्म को आसानी से हटाने में सक्षम होने के लिए पूरी तरह से कांच जो पूरी तरह से केंड में एक साधारन दबाव देने का पालन करेगा कोई भी बुलबुले थोड़े समय के बाद गायब हो जाएंगे शायद बहसा भी दबाव डालने से प्रभावित शेत्रों में आपूर्ती किये गए दूसरे सूखे कपड़े से कांच की सफाय करते समय तो कुछ यूरो के साथ एक साधारन काम के साथ एक स्मार्टपोन को पुनर्दिवित करना स्वयम हो सकता है एक अच्छा विचार विधियक उप्योगों की बहुलता को देखते हुए शायद स्वचलन बैक अप के लिए सुरक्षा, मल्टिमीडिया, ट्रैकिंग, होम, क्लाउड, सवर, आदी आप इसके साथ क्या कर सकते हैं अब तक वीडियो देखने के लिए धन्यवार मैं व्यक्तिगत चोट के लिए किसी भी जिम्मेदारी से इंकार करता हूँ जानवरों और चीज़े जो उन लोगों के साथ हो सकती हैं जो प्रक्रिया की नकल करना चाहते थे जो केवल मनोरंजन के उस देश्य से है मुझे आशा है कि मैं मददगार था और आपका सुख़द मनोरंजन करने के लिए अगर आपने अभी तक ऐसा नहीं किया है तो कमेंट करें साजा करें पसंद करें एक सुपर भन्यवाद दे अन्य वीडियो देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें सहायता का शुक्रिया अलविदा